नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। आज हम अपने करंट अफेयर एनालिसिस में जिस थीम पर बात करने वाले हैं या जिस मुद्दे पर बात करने वाले हैं वो है इंडिया नेबरहुड कंट्रीज, यानी कि भारत एवं उसके पड़ोसी देश और उनके साथ जो मुद्दे हैं उनके संदर्भ में आज हम चर्चा करेंगे। और पड़ोसी देशों में भी एक खासकर एक ही देश के साथ जो मुद्दे हैं और वो देश कौन सा है, वो है Myanmar, यानी कि भारत के पड़ोसी देश Myanmar के साथ जो मुद्दे हैं उनके संदर्भ में आज हमारी चर्चा होने वाली है। और मुद्दों में भी क्या है कि आज का जो मुद्दा है वो है FMR मुद्दा, यानी कह सकते हैं कि जो फ्री मूवमेंट रिजीम है, यानी कि भारत एवं Myanmar के बीच में जो मुक्त आवाजाही व्यवस्था है उसके संदर्भ में चूंकि ये न्यूज़ आजकल समाचारों में बनी हुई है तो इसी न्यूज़ के संदर्भ में यानी कह सकते हैं कि भारत एवं Myanmar के बीच में जो मुक्त आवाजाही व्यवस्था है जिसको अब क्या है कि इस पॉलिसी में परिवर्तन करने की मांग उठ रही है, तो इसी के संदर्भ में इससे जुड़े हुए जो विभिन्न पहलू हैं उन पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो आज का मुद्दा क्या है कि अब समाप्त होगी Myanmar के साथ मुक्त आवाजाही व्यवस्था। तो ये आज की न्यूज़ है और इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और फिर इस पॉलिसी को रिव्यू करने से संबंधित जो डिमांड उठ रही है ये क्यों उठ रही है, इस प्रश्न के जो सवाल हैं इसके जवाब हम तलाशने का प्रयास इस सेशन में करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि आखिर ये न्यूज़ क्या है। तो ये द हिंदू समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ न्यूज़ है, उसी को हम अपने आज इस सेशन में विश्लेषण का आधार बनाएंगे। तो न्यूज़ की हेडलाइंस है, government plans to end free movement regime along international border with Myanmar. यानी कहने का मतलब क्या है कि एक तरह से सरकार जो है वो मन बना चुकी है कि Myanmar के साथ जो हमारी क्या है कि फ्री मूवमेंट रिजीम है, यानी जो मुक्त आवाजाही व्यवस्था है उसको हम अब समाप्त करेंगे। ठीक है, तो ये न्यूज़ है। और अगर आप बात करेंगे कि ये जो न्यूज़ है ये हमारे पाठ्यक्रम के किस खंड से जुड़ता है, तो देखिए एक तरफ जहां क्या है कि कोई भी अगर न्यूज़ होगा तो वो लोकेशन बेस होगा, तो वो पेपर फर्स्ट से तो जुड़ेगा ही क्योंकि वो ज्योग्राफिकल लोकेशन होगा। दूसरी तरफ क्या है कि इसमें जो बातें कही गई हैं वो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को ध्यान में रखते हुए कही गई हैं, तो इस आधार पे ये पेपर टू के आईआर से भी जुड़ेगा। फिर इसी के साथ क्या है कि ये इंटरनल सिक्योरिटी से भी जुड़ता हुआ टॉपिक है, यानी कह सकते हैं कि हमारी आंतरिक सुरक्षा या नेशनल सिक्योरिटी, राष्ट्रीय सुरक्षा से भी जुड़ा हुआ मुद्दा है। तो सबसे पहले देखते हैं कि आखिर ये पूरा मामला क्या है। तो आप अगर बात करें तो Myanmar के साथ जो मुक्त आवाजाही व्यवस्था है, ये एक तरह से क्या है कि आपसी सहमति के आधार पर इसे बनाया गया और इसी को क्या है कि अब सरकार बंद करना चाहती है और बंद करने के पीछे जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो भारत में इस व्यवस्था के तहत जो बड़े स्तर पे अवैध प्रवासी आ रहे हैं और दूसरी तरफ क्या है कि इलीगल जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनको ध्यान में रखते हुए या उन पर रोक लगाने के लिए सरकार इस व्यवस्था को अब समाप्त करने का मन बना चुकी है। और बात करें कि जो ये FMR जो एक कह सकते हैं कि जो एक व्यवस्था है, यानी जो क्या है कि फ्री मूवमेंट रिजीम है, इसके तहत क्या है कि जो पहाड़ी जनजाति हैं या कह सकते हैं कि हमारे देश और Myanmar के बीच में जो सीमा रेखा है उस क्षेत्र में जो पहाड़ी जनजातियां हैं या जो उनके सदस्य हैं, या तो वो भारत के नागरिक हों या फिर क्या है कि वो Myanmar के नागरिक हों, इन दोनों को एक सहूलियत प्रदान की गई थी कि ये सीमा के किसी भी तरफ 16 किलोमीटर के भीतर के क्षेत्र के क्या होंगे, इनको निवासी माना जाएगा। और क्या है कि ये एक वर्ष के वैधता के साथ सीमा पास प्रस्तुत करके ये क्या है कि सीमा पार कर सकते हैं और प्रति यात्रा दो सप्ताह तक रह सकते हैं। तो इसके तहत क्या है कि ये प्रावधान किया गया था और जिससे क्या होता था कि सीमा के पास जो रहने वाले लोग हैं वो बिना किसी वीजा के एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में 16 किलोमीटर तक आते जाते रहते थे, या उनको क्या था कि ये अनुमति प्रदान की गई थी कि मुक्त आवाजाही व्यवस्था जो FMR है उसके तहत क्या है कि ये इस क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में 16 किलोमीटर तक क्या कर सकते हैं, आवागमन कर सकते हैं। और इसी को क्या है कि पहले क्या था कि इसके बहुत सारे लाभ थे, जिसको हम आगे देखेंगे कि आखिर वे कौन से लाभ थे जिसको ध्यान में रखते हुए दोनों सरकारों ने इस तरह की व्यवस्था यहाँ लागू की थी। लेकिन क्या है कि धीरे-धीरे इसका दुरुपयोग होने लगा, जिसके बाद क्या है कि इस जो व्यवस्था है इसको समाप्त करने की बात कही जा रही है। अब इससे संबंधित जैसे हमने बताया कि क्या है कि भारत और जो Myanmar है इस सीमा के पास जो रहने वाले लोग हैं उनको क्या है कि बिना वीजा के एक दूसरे के क्षेत्र में आने जाने की अनुमति ये क्या देता है, FMR व्यवस्था देता है, यानी कि फ्री मूवमेंट जो रिजीम है ये व्यवस्था देता है। और इसी के साथ क्या है कि इस व्यवस्था के समाप्त होने के बाद अब क्या है कि एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाना संभव नहीं होगा। और इसके लिए क्या है कि अब वीजा या इस तरह के जो सरकार प्रावधान निर्मित करेगी पास का, वो अनिवार्य हो जाएगा। तो अब क्या है कि इससे संबंधित अब जो समस्याएं हैं वो समाप्त करने की तरफ सरकार ध्यान दे रही है। और इसी में क्या है कि त्वरित स्तर पे भारत ने क्या किया है कि इस सीमा क्षेत्र पर या कह सकते हैं कि जो बाउंड्री लाइन है वहाँ बाड़ लगाने की भी जो क्रिया है वो प्रारंभ कर दिया है। तो ये बातें थी इससे संबंधित जो मुद्दा है। अब हम बात कर लें कि आखिर ये क्या है FMR, यानी कि जो फ्री मूवमेंट रिजीम है ये आखिर है क्या। तो अगर इसकी बात करें कि मुक्त आवाजाही व्यवस्था क्या है, तो अगर आप मैप में देखेंगे तो जो Myanmar है, Myanmar के क्षेत्र से भारत के जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं, पूर्वोत्तर के जो राज्य हैं, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, इनकी सीमाएं क्या है कि Myanmar से लगती हैं, ठीक है। और ये जो सीमा है ये लगभग सोलह सौ तिरालीस यानी 1643 किलोमीटर के आसपास है। यानी कह सकते हैं कि ये एक बड़ी सीमा रेखा है, बड़ी बाउंड्री लाइन है। और इसको ध्यान में रखते हुए अगर इसकी सुरक्षा की बात करें तो यहाँ बड़ी समस्याएं हैं, जिसके कारण क्या है कि Myanmar के तरफ से बड़े स्तर पे अवैध क्या है कि प्रवासी आ रहे हैं, इलीगल एक्टिविटी हो रही है, जिसके कारण से भारत में बड़े स्तर पे समस्याएं उत्पन्न हो रही है। लेकिन इससे पहले क्या था कि अगर हम बात करें कि ये जो मुक्त आवाजाही व्यवस्था है ये क्या है कि इसको प्रारंभ कब किया गया, तो अगर हम बात करें तो वर्ष 2018 में जब नरेंद्र मोदी जो इनकी गवर्नमेंट थी उसी के दौरान, क्योंकि इससे पहले भी क्या है कि लुक ईस्ट पॉलिसी चली थी, ठीक उसी पैटर्न पे इनकी सरकार ने एक एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत क्या है कि इस व्यवस्था को लागू किया कि आखिर क्या है कि एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में एथनिसिटी के आधार पे या कह सकते हैं कि वहाँ की जो विभिन्न कल्चर है वो समान है, वहाँ के लोग क्या है कि एक तरह के पैटर्न पे हैं, उनकी मान्यताएं समान हैं, ये सारे जो मुद्दे थे इनको ध्यान में रखते हुए इस तरह की व्यवस्था लागू की। और इसी में अगर हम बात करें कि जो FMR है ये दोनों देशों के बीच क्या है कि पारस्परिक सहमति के आधार पर इस व्यवस्था को लागू किया गया था। और मूल रूप से क्या है कि उस क्षेत्र में जो ट्राइब्स रह रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए ये व्यवस्था लागू किया गया था कि बिना वीजा के एक क्षेत्र से ये दूसरे क्षेत्र में जा सकते हैं। और इसके तहत क्या है कि जो मूल रूप से इस पूरे क्षेत्र में जो वनवासी हैं, पहाड़ी जनजातियां हैं, उनके लिए ये व्यवस्था प्रदान किया गया था कि क्या है कि ये एक सामान्य पास पे क्या है कि एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जा सकते हैं। अब बात करें जो सबसे महत्वपूर्ण है कि आखिर इस व्यवस्था को क्यों प्रारंभ किया गया, ठीक है। तो इसके अगर बैकग्राउंड में जाएं तो 1826 में क्या है कि यहाँ पर क्या है कि अंग्रेजों के द्वारा इस पूरे क्षेत्र को क्या है कि भारत एवं क्या है कि Myanmar के बीच में एक सीमा रेखा का निर्धारण कर दिया गया। लेकिन जो यहाँ लोग रहते थे उनसे ये नहीं पूछा गया कि आपकी सहमति क्या है कि आप किस क्षेत्र में रहना चाहते हैं, बल्कि इनसे बिना पूछे क्या है कि यहाँ पर एक सीमा रेखा का निर्धारण कर दिया गया और दोनों तरफ के जो लोग थे उनमें एक बंटवारा कर दिया गया। लेकिन अगर बात करें इनके विचारों की, इनके रहने के, इनके रहन सहन के या इनके कल्चर की, वो एक समान थी, ठीक है। इस कारण से एक समस्या उत्पन्न हो गई कि ये जो आपस में इनका मेल जोल था या इस तरह की जो एक्टिविटी थी उसमें बाधा उत्पन्न होने लगी। और इसमें भी क्या है कि ये जो पूरा क्षेत्र है यहाँ क्या है कि मुख्य रूप से कुकी, चिन, इस तरह के क्या है कि ट्राइब्स बड़ी संख्या में रहते हैं और ये क्या है कि आपस में मिलजुल के रहते हैं, जिसके कारण इनको समस्या होने लगी। और फिर इसके समाधान के लिए क्या है कि स्थानीय स्तर पे क्या है कि FMR को लागू किया गया। और इसका मूल उद्देश्य क्या था कि लोगों के बीच में जो संपर्क था, जो टूट रहा था इस निर्धारण के साथ, वो बना रहे। दूसरी, यहाँ के लोगों को सुविधाजनक स्थिति प्रदान हो सके कि एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाकर अपने आवश्यकता वाली वस्तुओं को ये प्राप्त कर सके। और साथ ही क्या है कि स्थानीय स्तर पे इससे व्यापार बढ़े और उसको प्रोत्साहन मिले, लोगों की सुविधाएं सुनिश्चित हो पाए और जो उनकी अपनी मान्यताएं हैं, जो उनके कल्चर थे, वो क्या हो, उसी के अनुरूप क्या है कि वो आगे अपना विकास कर सके। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि इस FMR को लागू किया गया था। अब बात करें कि आखिर तब फिर क्यों इसको समाप्त करने की बात की जा रही है, तो देखिए, जितने भी सकारात्मक लक्ष्य थे उनको ध्यान में रखते हुए क्या है कि FMR को दोनों देशों के जो सरकारें थी उन्होंने लागू किया। लेकिन क्या है कि पहले तो इसके पॉजिटिव इफेक्ट दिखे, जैसे कि आपस में लोगों का मिलना जुलना, मैरिज करना, विभिन्न अवसरों पे एक दूसरे के पास आना जाना, व्यापार होना, या जो भी पॉजिटिव चीज़ें थी वो हुई। लेकिन धीरे धीरे इसका दुरुपयोग होने लगा। अगर दुरुपयोग की बात करें तो बड़े स्तर पे, जैसे अगर हम बात करें 2017-18 में Myanmar में बड़े स्तर पे क्या है, हिंसा हुआ, तो वहाँ से बहुत सारे लोग क्या है इलीगल तरीके से हमारे देश में यानी भारत में क्या करने लगे, प्रवेश करने लगे। ऐसे ही क्या है कि अलग अलग क्षेत्रों से क्या है कि इस क्षेत्र में जो लोग एक्टिव थे या कह सकते हैं विभिन्न जो उग्रवादी संगठन थे वो एक्टिव थे, वो इस व्यवस्था का दुरुपयोग करके भारत में इलीगल एक्टिविटी को अंजाम देने लगे। और साथ ही क्या है कि बड़े स्तर पे यहाँ तस्करी होने लगी, अवैध जो हथियार हैं उनका आवागमन होने लगा और बड़े स्तर पे इस क्षेत्र में इलीगल गतिविधियां संचालित होने लगी, जिसके कारण क्या है कि देश में विभिन्न प्रकार की समस्याएं उत्पन्न होने लगी। और उसमें जो सबसे प्रमुख समस्या थी वो देश की आंतरिक सुरक्षा या फिर कह सकते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा। और दूसरी तरफ बड़ी संख्या का हमारे देश में आने के बाद क्या है कि उनकी पहचान करना भी एक बड़ी समस्या हो गई। तो इस तरह से क्या है कि ये समस्याएं बड़े स्तर पे उठने लगी और इसी को ध्यान में रखते हुए जो मणिपुर के सीएम बीरेन्द्र सिंह थे, उन्होंने वर्ष 2023 में केंद्र सरकार से FMR जो व्यवस्था है उसको समाप्त करने की भी मांग रखी। और इसका जो संबंध है कुछ समय पहले जो मणिपुर में जो बड़े स्तर पे क्या है कि हिंसा से संबंधित जो घटनाएं हुई, मई जून में जो घटनाएं हुई, उनका भी संबंध कहीं न कहीं इस तरह की व्यवस्था से जुड़ा हुआ था। और दूसरी तरफ अगर बात करें कि जो बहुत सारे ऐसे लोग हैं वो इस व्यवस्था का उपयोग इस तरह से करते हैं, या तो किसी क्षेत्र से किसी घटना को अंजाम देकर किसी दूसरे क्षेत्र में आ जाते हैं या फिर दूसरे क्षेत्र में भाग जाते हैं। इस एक्टिविटी के द्वारा भी इस व्यवस्था का दुरुपयोग हो रहा था और इसी को ध्यान में रखते हुए अब मांग उठ रही है कि इस तरह की जो व्यवस्था है इसको समाप्त किया जाए। और वर्ष 2021 में चूँकि Myanmar में क्या है कि सैन्य तख्ता पलट हुआ, उसके कारण भी क्या है कि बड़ी संख्या में लोग हमारे देश में क्या हुए, ई लग इलीगल तरीके से प्रवेश किए। तो इस तरह से क्या है कि ये समस्याएं बड़े स्तर पे उत्पन्न हो रही हैं। और इस पूरे क्षेत्र में क्या है कि बहुत सारे विद्रोही समूह हैं, जैसे अगर जुंटा की बात करें या इस तरह के बहुत सारे ऐसे संगठन हैं कि इस पूरे क्षेत्र में अवैध तरीके से क्या करते हैं, ये सक्रिय है। और इसी कारण से क्या है कि इस क्षेत्र में जो अव्यवस्था फैल रही है उसको समाप्त करने के लिए सरकार इस व्यवस्था को समाप्त करना चाहती है। अब बात कर लें कि हमारे और Myanmar के बीच में संबंध कैसे हैं, तो देखिए प्राचीन काल से अगर हम देखें तो Myanmar हमारे देश का ही एक अंग रहा है। और अगर बात करें तो ब्रिटिश काल में भी क्या है कि ये हमारे, अगर Myanmar के आज़ादी की बात करें 1948 से पहले, तो एक तरह से क्या था, ये हमारे भारत का ही अंग था। लेकिन वर्ष 1937 तक क्या है कि Myanmar में ब्रिटिश का शासन रहा, लेकिन उसके बाद क्या है कि जब ये एक तरह से हमसे अलग हुआ, उसके बाद यहाँ की जो व्यवस्थाएं हैं वो हमसे थोड़ी सी अलग हुई। लेकिन क्या है कि जो यहाँ का मूल पॉपुलेशन है, जो यहाँ की डेमोग्राफी है, वो बौद्ध धर्म को मानने वाली है और इसका संबंध कहीं ना कहीं हमारे देश से है। इस कारण से भी अगर हम देखें तो प्राचीन सांस्कृतिक संबंध हमारे देश से इसके बने रहे हैं। दूसरी अगर हम बात करें तो Myanmar की जो सीमा है नॉर्थ ईस्ट के चार राज्यों अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम से लगती है और इस कारण से इन दोनों क्षेत्रों के जो लोग हैं वो आपस में विभिन्न कल्चरल लेवल पे, एथनिक लेवल पे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इस कारण से भी ये क्या है, इसका एक अपना महत्व है। और यह एकमात्र ऐसा देश है जो क्या है कि दक्षिण एशिया और जो ईस्ट एशिया है दोनों को जोड़ने का काम करता है, यानी कह सकते हैं कि एक तरह से ये गेटवे का काम करता है। और Myanmar भारत के जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जो उग्रवाद है उसको भी कंट्रोल करने में हमारी मदद कर सकता है। तो इस तरह से क्या है कि Myanmar के साथ हमारे विभिन्न प्रकार के संबंध हैं। और इसी में अगर हम बात करें कुछ महत्वपूर्ण अगर आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो यहाँ कुछ खास ट्राइब्स रहती हैं। जैसे अगर उनकी हम बात करें तो मैतई है, कुकी है, इनके बारे में आपको अच्छे से जानना है क्योंकि ये भी आपके परीक्षा में प्रश्न यहाँ से बन सकता है। दूसरी अगर हम बात करें तो यहाँ अगर ज्योग्राफी या पेपर फर्स्ट से जुड़े हुए प्रश्न की बात करें तो जैसे अगर आप देखेंगे तो अगर मैप बेस्ड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ चार राज्य हैं, इनकी सीमाओं से संबंधित भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि किस राज्य से कितनी किलोमीटर की सीमा Myanmar से जुड़ रही है। तो इसमें आप देखेंगे कि जो अरुणाचल प्रदेश है इसकी लगभग 520 किलोमीटर की जो सीमा है वो कहाँ से जुड़ती है, वो Myanmar से जुड़ती है। ऐसे अगर नागालैंड की बात करेंगे तो लगभग 215 किलोमीटर जुड़ती है। फिर अगर मणिपुर की बात करेंगे तो ये 390 या अंठानवे ऐसे अप्रॉक्स आता है। और इस तरह से क्या है कि यहाँ से ये क्वेश्चन बन सकते हैं। फिर क्या है कि Myanmar से रिलेटेड भी प्रश्न बन सकते हैं कि जो सान पठार है या इरावदी नदी है, इससे संबंधित प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो इस तरह से क्या है कि ये बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं इनको जोड़कर क्या है कि आपके प्रश्न बनाए जा सकते हैं। तो उदाहरण के तौर पे एक प्रश्न ले लेते हैं। जैसे प्रश्न क्या है कि मुक्त आवाजाही व्यवस्था FMR यानी कि जो फ्री मूवमेंट रिजीम है के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या है कि यह भारत और Myanmar की सीमा पर लागू होता है। दूसरी बात है कि इसे वर्ष 1826 में अंग्रेजों द्वारा लागू किया गया था। और तीसरा है इसके तहत सीमा के दोनों ओर 10 किलोमीटर के भीतर की किसी भी क्षेत्र का निवासी एक सीमा पास दिखाकर सीमा पार कर सकता है। और फिर कहा जा रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा से सही है। पहला विकल्प है केवल एक, दूसरा विकल्प है दो और तीन, तीसरा विकल्प है एक और दो, और चौथा विकल्प है सभी, यानी एक, दो और तीन। तो इस तरह से क्या है कि ये एक छोटा सा आर्टिकल था जिसके संदर्भ में क्या बात की गई थी, जो FMR व्यवस्था है यानी कि मुक्त आवाजाही व्यवस्था है, यानी भारत और Myanmar के बीच में वहाँ के जो सीमा रेखा पर जो क्या है कि वनवासी हैं या वहाँ के जो ट्राइब्स हैं उनके लिए क्या है कि ये व्यवस्था बनाई गई थी, लेकिन इसका दुरुपयोग बड़े स्तर पे हो रहा है, जिसको ध्यान में रखते हुए सरकार अब इसे समाप्त करने की पूरी तरह से तैयारी में है। तो इसके संदर्भ में क्या है कि हमने आज चर्चा की और बताया कि कहाँ-कहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। तो इस चर्चा में इतना ही। नए चर्चा में एक नए विषय के साथ फिर से हाजिर होंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।